Hello everyone, happy academy YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आज की video में हम डिस्कस करने वाले हैं Rafale jets into IAF at Ambala. जितने भी ऑर्डर्स इंडिया ने फ्रेंच कंट्री को दिए थे फॉर रफेल प्लेन्स, ऑलरेडी पांच रफेल प्लेन्स अराइव हो चुके हैं अंबाला में और उसका induction है tomorrow on September tenth two thousand twenty. तो आज के video में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। मैं और एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि आज के video में भी हम डिस्कस करने हैं रफेल का अराइवल, बट इसके पहले वाले video में आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं रफेल के जो फीचर्स है वो एमसीक्यू के रूप में भी हमने अपलोड किए हुए हैं, तो वो भी video आप ज़रूर से देखिएगा। Okay, now Rafale plane, the Indian Air Force is all set to formally induct its latest Rafale fighter jet है the Ambala airbase और इसका induction होने वाला है कल, जहां पे हमारे इंडिया के Defence Minister Rajnath Singh मौजूद होंगे। उनके साथ साथ फ्रेंच की जो डिफें-, डिफेंस मिनिस्टर है फ्लोरेंस पार्ले एंड हमारे air chief marshal R K S Bhadauria भी मौजूद होंगे। ये दोनों ही मिनिस्टर्स इस चीज़ के बारे में, मतलब रफेल का जो अराइवल हुआ है इस चीज़ के बारे में मीटिंग भी करने वाले हैं, ऐसा भी न्यूज़ में है। अब रफेल की अगर मैं बात करूं तो एयर चीफ और आईएएफ ऑफिशियल्स जो हैं उन्होंने बहुत अच्छे से welcome किया है रफेल का और उनके पायलट्स का। इंडिया ने फ्रेंच को टोटल 36 रफेल प्लेन्स का ऑर्डर दिया है, जिसमें 5 रफेल प्लेन्स ऑलरेडी अंबाला में आ चुकी है on twenty sixth, sorry twenty ninth of July, जिसका induction होने वाला है सितंबर टेंथ को। इंडिया ने सितंबर 2016 के अंदर ये ऑर्डर दिया था फ्रांस को, जिसका बजट आया था 59,000 करोड़। सही है। नेक्स्ट में अगर मैं बात करूं तो all deliveries will be completed by the end of 2021। अभी जैसे कि आप देख पा रहे हैं 5 रफेल प्लेन्स आ चुके हैं, 3 टू 4 रफेल प्लेन्स आएंगे, एस्टिमेशन है अक्टूबर, और इसका थर्ड बैच आएगा अप्रॉक्सीमेटली इन दिसंबर। ऐसी कोशिश की जा रही है बाय फ्रांस कि 2021 तक, अ, सारी, सारे ऑर्डर, सारे डिलीवरी, मतलब 36 रफेल प्लेन जो इंडिया ने ऑर्डर किया है वो उसकी, अ, जो डिमांड है वो पूरी हो जाए, मतलब अब डिलीवरी इंडिया के अंदर सारे रफेल प्लेन अराइव हो जाए। अब रफेल प्लेन के अंदर क्या-क्या कैपेबिलिटीज़ है, उसके अंदर क्या चीज़ें नई आपको देखने को मिलेगी, तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा एडवांस वेपन्स है, हाई टेक सेंसर्स है, सुपीरियर रडार्स है तो डिडक्शन, डिटेक्शन के लिए हम यूज़ करेंगे, और उसके अंदर एक इम्प्रेसिव पेलोड कैपेसिटी है। तो ये सारे, अ, एक जो, अ, फीचर्स है वो रफेल प्लेन को बाकी सारी प्लेन से बहुत ज़्यादा एक हाईटेक टेक्नोलॉजी आप मान सकते हो, जिससे इंडिया का जो एयरफोर्स है, जो उसका डिफेंस सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा।
HAPPY ACADEMY के बारे में मैं कुछ आपको बताना चाहती हूँ। हमारा HAPPY ACADEMY वडोदरा में स्थित है और जितने भी आप कोर्सेज यहाँ पर देख पा रहे हैं इन सारे गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी हम करवाते हैं। फ़ोटो में आप देख पा रहे हैं mister Shivam Gandhi sir and mister Siddharth Gandhi sir, जो बहुत ही एक्सपर्टीज़ हैं। लास्ट सेवनटीन ईयर्स से ये लेक्चर ले रहे हैं और ये हमारे HAPPY ACADEMY के डायरेक्टर्स भी हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी या इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट आती हूँ मैं कैपेबिलिटीज़ के अंदर या टाइप्स ऑफ मिसाइल जो रफेल के अंदर है। तो फर्स्ट है मीटियोर, जिसका जो बियॉन्ड विजुअल रेंज है और एयर टू एयर मिसाइल है, right, air to air missile है। सेकंड है मिक्का, जो मल्टी मिशन है, air to air missile. Third होगा स्कैल्प, जो डीप स्ट्राइक क्रूज मिसाइल है। वेपन्स ऐसे हैं जो अलाउ करेंगे फाइटर प्लेन्स को to strike on air and ground, मतलब आप ज़मीन पे भी प्रहार कर कर पाएंगे हमारे पायलट्स और हवा में भी, ठीक है। Next, strengthen military force in Ladakh. ऐसा माना जा रहा है कि इंडिया इन रफेल प्लेन्स को लद्दाख में भी डिप्लॉय करेगी ताकि लद्दाख के अंदर जो हमारा मिलिट्री फोर्स है, एयरफोर्स है या आर्मी है, वो और ज़्यादा उसका जो पोस्टर है वो स्ट्रेंथन हो जाए। और अभी फ़िलहाल आप जैसे न्यूज़ सुन पा रहे होंगे कि इंडिया चाइना के बीच में बहुत ज़्यादा टेंशन बनी हुई है और जो मिलिट्री फिक्शंस है, अभी जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है वो काफ़ी हफ्तों से बहुत ज़्यादा हो गया है इंडिया और चाइना के बीच में, तो वो चीज़ें भी रिजॉल्व करने के लिए रफेल को लद्दाख में डिप्लॉय किया जाएगा। आज का वीडियो मैं यहाँ पे फिनिश करती हूँ। मैं होप करती हूँ कि आपको इस वीडियो से रफेल प्लेन के अराइवल के बारे में इंफॉर्मेशन मिली होगी। ज़्यादा अपडेट्स और न्यू न्यू वीडियोस के लिए आप इन सोशल मीडिया पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी है, कोई सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिएगा। Thank you for watching my video. God bless you. Thank you.